इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Vozuca 0.2 tablet type दो डायबिटीज मेलिटस के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवा है। यह हर बार भोजन के बाद आपके शरीर में ब्लड शुगर के उच्च स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है। इसका इस्तेमाल तब किया जाता है जब किसी प्रतिबंधित आहार के साथ अन्य समान दवाएं ब्लड शुगर के असामान्य रूप से उच्च स्तर को नियंत्रित नहीं कर पाती हैं। Vozuca 0.2 tablet को भोजन से ठीक पहले या साथ में लेना चाहिए। Dose और कितनी बार आपको इसे लेने की ज़रूरत है यह आपके डॉक्टर द्वारा बताए जाएंगे ताकि आपको अपने ब्लड शुगर के लेवल को नियंत्रित करने के लिए सही मात्रा मिल सके। अपने डॉक्टर से परामर्श के बिना अचानक इसे लेना बंद न करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके ब्लड शुगर के स्तर बढ़ सकते हैं और आप में किडनी को नुकसान और अंधता जैसी गंभीर जटिलताओं का जोखिम बढ़ सकता है। यह दवा केवल इलाज का एक हिस्सा है जिसमें स्वस्थ आहार, नियमित व्यायाम, धूम्रपान की समाप्ति, शराब का सेवन और वजन कम करना भी शामिल होना चाहिए। इस दवा का सेवन करते समय अपने ब्लड शुगर लेवल की नियमित रूप से निगरानी करें। Vozuca 0.2 tablet के सबसे आम दुष्प्रभावों में शामिल हैं त्वचा पर रैश, पेट फूलना यानी कि गैस बनना यानी कि गैस, पेट दर्द और डायरिया यानी कि दस्त। अगर ये आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं होते हैं तो कृपया अपने डॉक्टर से परामर्श लें। यह दवा हाइपोग्लाइसीमिया यानी कि निम्न ब्लड शुगर स्तर का कारण नहीं बनती है। हालांकि जब यह अन्य डायबिटीज दवाओं यानी कि विशेष रूप से इंसुलिन या सल्फोनिल्यूरिया के साथ मिलाकर इस्तेमाल किया जाता है तो इससे हाइपोग्लाइसीमिया यानी कि लो ब्लड शुगर लेवल हो सकता है। हाइपोग्लाइसीमिया के ऐसे दौरों का इलाज सादा ग्लूकोज लेकर करना होगा। अगर आप इस दवा को ले रहे हैं तो टेबल शुगर या सामान्य sugar low blood sugar level को ठीक करने में मदद नहीं करेगी। इसे लेने से पहले अगर आपको किडनी या लिवर संबंधी कोई समस्या है तो डॉक्टर को बताएं। अगर आपको बाउल में अल्सर है या इन्फ्लेमेशन है तो इस दवा को न लें, यानी कि जैसे अल्सरेटिव कोलाइटिस या क्रोहन रोग। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए। कृपया अपने डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जिन्हें आप सुरक्षित रहने के लिए ले रहे हैं। इस दवा लेने के दौरान शराब के बहुत अधिक सेवन से बचें क्योंकि यह हाइपोग्लाइसेमिया यानी कि ब्लड शुगर के स्तरों में कमी का जोखिम बढ़ सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।